हेमाराम मुर्दाबाद। मुर्दाबाद मुर्दाबाद। संत है संत हुकरा जो लाल लाल नकल।
बाड़मेर की राजनीति को पता नहीं किस बिच्छू ने काटा है कि उछलती ही जा रही है, थमने का नाम नहीं ले रही है। अब जालोर में विरोध हो रहा है hemaramchoudhary के बयान का, जिसमें कहा था कि जिलों को बदलने का काम bhajanlalsharma के पिताजी पे टिप्पणी करते हुए उन्होंने कहा कि उनका बाप भी नहीं कर सकता। टिप्पणी अशोभनीय, असभ्य और मर्यादा से परे रही निश्चित तौर पे। लेकिन अब विरोध प्रदर्शन चल रहा है, जालोर में लोग विरोध कर रहे हैं, दूसरी जगह भी पुतले जलाए जा रहे हैं hemaramchoudhary के। hemaramchoudhary की दूसरी टिप्पणी है जिसपे पंगा हुआ है। इधर बाड़मेर में एक और मामला सामने आया है जिसमें पूर्व सांसद, अ, सोनाराम चौधरी के साथ मारपीट की कोशिश हुई, हाथ उठाया गया उनके ऊपर और फिर जो एक प्रधान है उनको बाहर निकालने का वीडियो वायरल हो रहा है। politics में चल क्या रहा है, बड़ा सवाल है। और खास करके बाड़मेर में ही क्यों चल रहा है? गर्मी जा रही है लेकिन पॉलिटिकल गर्मी उतरने का नाम नहीं ले रही। पिछले साल विधानसभा चुनाव में जहाँ गर्माहट उमड़ी वो बाड़मेर है। दो निर्दलीय वहाँ से जीत गए, बाड़मेर से प्रियंका चौधरी, शिव से Ravindra Singh bhati जीत गए। ठीक है साहब, सदन में पहुँचेंगे, पब्लिक के मुद्दे उठेंगे, लेकिन चाय की प्यालियों में तूफान उधर ही उठ रहा है। बाड़मेर जो कि शांत सरल इलाका माना जाता था, अब जो है वो उद्वेलना में नंबर वन है, विलोड़न में नंबर वन है, चर्चाओं में नंबर वन है, मारपीट, जूतम पैजार, अपशब्द और जातीय टिप्पणियों में नंबर वन है। क्या गर्व करेगा बाड़मेर इसके ऊपर? बड़ा सवाल है। सोनाराम चौधरी कांग्रेस के बुजुर्ग नेता हैं, उनके साथ गलत व्यवहार हुआ है और hemaramchoudhary भी कांग्रेस के बुजुर्ग नेता हैं जिन पर गलत व्यवहार का आरोप है। politics बड़ी डैश डैश चीज है, आप लिख लेना इसमें जो भी है, जोड़ लें। और बाड़मेर में तो बहुत ज्यादा ही हो रहा है, एक दूसरे की जातीय टिप्पणियाँ, छिटाकसी, दोनों तीनों चारों पाँचों जितने समाज हैं अपने अपने इतिहास से लेकर जिस तरह की भाषा इस्तेमाल कर रहे हैं वो निश्चित तौर पे निंदनीय होनी चाहिए। जालोर में hemaramchoudhary का पुतला फूंक के लोग विरोध जता रहे हैं, जालोर में, अ, उनके खिलाफ कार्रवाई की मांग की जा रही है, लेकिन क्या कार्रवाई होगी, सवाल ये है। तो राजनेताओं का मामला रहता है चर्चा में बने रहने का, परंतु चर्चा में बने रहने का तरीका ठीक नहीं है, क्योंकि सवाल यह है कि वहाँ संकट पानी का है, पेयजल का है, रोजगार का है, बिजली का है, चिकित्सा का है, शिक्षा का है, सारा है, उस पर अब बात नहीं हो रही, वो चुनाव तक सीमित थी। इसके बाद वो उसकी जातीय हिस्ट्री बताने में लगे हैं और ये इनके पीछे पड़े हैं। तो बाड़मेर में ठीक नहीं है स्थिति। और इससे पहले मेवाराम जैन का जिक्र हुआ, मेवाराम जैन का भी एक फोटो सामने आया जिसमें वो वापस मैदान में उतर रहे हैं और चूँकि कोर्ट ने उनको राहत दी है उन पे टिप्पणी करते हुए कांग्रेस के नेता आजाद सिंह राठौड़ ने भी एक बात कही। तो बाड़मेर जो है वो चर्चाओं का ऐसा मंच बन गया है जहां माहौल लगातार गर्म है। चूंकि बाड़मेर शब्द ट्रेंड में ले आए सोशल मीडिया में लोग, ऐसे में बाड़मेर की कोई खबर होती है चलती है, इसलिए लोग चटकारे लेके पढ़ते हैं। तो मीडिया भी नहीं चूक रही कि ये जो आग है इसमें धुआं कम है तो ठीक है, हवा दिए रखिए, आंच अधिक है। लेकिन ये चीजें जो है वो पब्लिक मानस को झुलसाने वाली हैं, आपसी सौहार्द को झुलसाने वाली हैं। इसमें बुजुर्ग नेताओं को भी संयम रखना चाहिए और जनता को भी। खैर, आप कहेंगे ज्ञान दे रहे हैं, लेकिन हकीकत है। आप ठंडे दिमाग से सोचें और कमेंट करके बताएं क्या होगा। नमस्कार।